हम आस्वादन कर रहे थे प्रक्ति के सुकुमार कवी सुमित्रानदन पंच जी की कविता नौका विहार कवी गंगा की सेर के लिए जाते हैं और हमने देखा कैसे तपस्विनी गंगा श्रान्त कलान्त तन्वंगी सी लेटी उन्हें नजर आती है कैसे नाव हंसिनी सी मंद मंद मंधर मंदर तेरती है और कैसे काला कांकर का राजभवन निश्चिन्ध होकर पलकों में वैभव का स्वपन देखे सो रहा था और शुक्र नशत्र परीसी जल में तेरती नजर आई और दश्मी का शशी मुगधा नाईका की तरह कभी गुंगट में मुच पाती कभी अपने तिर्यक मुख दिखाती नजर आई अब देखते हैं नौका कहां पहुँशती है और कभी कलपना किस पकार और आगे बढ़ती है जब पहुँची चपला बीच धार छिप गया चांदनी का कगार जब वो चपला अर्थात वो नौका गंगा के बीच धार में पहुँची तो कभी देखते हैं कि चांदनी में धुला गंगा का कगार यानी किनारा बिलकुल दिखाई नहीं दे रहा है चिप गय कगार दो बाहों से दूरस्त तीर धारा का क्रशक कोमल शरीर आलिंगन करने को अधीर अब जो गंगा के किनारे हैं वो काफी दूर नजर आ रहे थे क्योंकि नौका बीच धार में पहुँची थी और वहां से दोनों किनारे कवी को ऐसे प्रतीत हुए मानों वे व्याकुल होकर गंगा की धारा रूपी नाईका के पतले कोमल शरीर का आलिंगन करना चाहते हों जिसके लिए उन्होंने अपनी दोनों बाहें फैला रखी है दो बाहों से दूरस्ततीर धारा का क्रिश कोमल शरीर क्रिश मन्स दुबला पतला आलिंगन करने को अधीर एक बार और देख जब पहुँची चपला बीच धार छिप गया चांदनी का कगार दो बाहों से दूरस्ततीर धारा का क्रिश कोमल शरीर आलिंगन करने को अतिदूर शितिच पर बिटप माल लगती भृूरे खासी अराल अपलक नभ नील नए नविशाल फिल कवी देखते हैं कि दूर अति दूर शितिच पर यानि की होराईसन पर यानि जहां आकाश और प्रिथवी का मिलन होने का भास होता है वहां कतार में खड़े हैं व्रिक्ष और व्रिक्षों को देख खवी को लगा वे नीले आकाश के विशाल नेतरों की तिर्ची बौहें हों व्रिक्षों की जो कर्व्स हैं वो कवी को लगता है कि आकाश रूपी आँकों के आईब्रोस हैं ये व्रिक्ष और वे आँखें क्या कर रही हैं वे आँखें धर्ती को एक टक अपलक निहार रही हैं बिना पलक छपकाए एक टक होकर धर्ती को उसकी मनोहर रूप को उस चांदनी में धुलेवे धर्ती के अनुपम सौंदर्य को निहार रहा था आकाश और उस आकाश के नीले नैनों की जो बोहें थी वो व्रिक्ष नजर आ रहे थे वो व्रिक्ष बोहें रूपी नजर आ रहे थे अतिदूर शितिच पर विटप माल लगती भ्रूरेखासी अराल अपलक नभ नील नैन विशाल जब पहुची चपला बीच धार छिप गया चांदनी का कगार दो बाहों से दूरस्त तीर धारा का क्रश कोमल शरीर आलिंगन करने को अधीर अतिदूर शितिच पर विटप माल लगती भ्रूरेखासी अराल अपलक नभ नील नैन विशाल अब देखो उस चांदनी रात में और क्या दिखाई देता है उन्हें मा के उर्पर शिशू सा समीब सोया धारा में एक द्वीब कवी आगे कहते हैं कि वहाँ पास ही उन्हें एक द्वीब दिखाई दिया गंगा की धारा के मध्यस्थित उस द्वीब को देख कवी को ऐसा अभास हो रहा है जैसे कोई छोटा सा बालक अपनी माता की चाती से लग कर आराम से सो रहा हो मा के उर्पर शिशू सा समीब सोया धारा में एक द्वीब और वो दीब क्या कर रहा था ओरमिल प्रवाह को कर प्रतीब ओरमिल प्रवाह यानि की लहरों से युक्त जल प्रवाह वो क्या था वो दीप प्रतीप कर रहा था उस जल प्रवाह को यानि विपरीत दिशा में पानी को मोड रहा था देखिए नदी के बीचों बीच दीप है और दीप से जब पानी के लेरें टकराती है तो स्वाभाविक है पानी विपरीत दिशा में मुड जाती है और द्वीब कैसी सो रहा था जैसे एक शिशू अपनी मां की चाती से चिपट निश्चिन्थ होकर सो रहा हो देखो कैसी कवी कलपना है नदी के बीच एक द्वीब को देखकर ऐसी कलपना करते हैं कि शिशु अपने मा के उर से अपने हिर्दय भाग से लिपट कर आराम से निश्चिन्ध होकर सो रहा जब पहुंची चपला बीच धार छिब गया चांदिनी का कगार दो बाहों से दूरस्त तीर धारा का कृष कोमल शरीर आलिंगन करने को अधीर अतिदूर शितिज पर विटप माल लगती ब्रूरे खासी अराल अपलक नभनील नए नविशाल मा के उर पर शिशु सा समीप सोया धारा में एक द्वीप उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीप पह कौन विहग? क्या विकल कोक? उडता हरने निजविरह शोक अचाना कवी को एक पक्षी दिखाई देता है वो पूछ बैठते हैं वह कौन विहग? क्या विकल कोक? उडता हरने निजविरह शोक कवी को लगता है कि जरूर ये चक्वा पक्षी होगा जो अपनी चक्वी से रात की बेला में बिचुडने के लिए भिशप्त है आपको पता है चक्वा एक मितोल्जिकल बर्ड है जिसके बारे में मितोल्जी में कहा जाता है कि एक बार एक युवा जोडी हुआ करते थे जो आपस में काफी प्रेम करते थे और उनकी पवित्र प्रेम को देख कर देवताओं को जरन हुआ और उन्होंने उस युवा जोडी को शाप दे दिया और उन्हें चक्वा और चक्वी पक्षी में बदल दिया और एक और शाप था उनके उपर कि वो रात को नदी के दो किनारे पर हो जाने के लिए अभिशप्त हो जाते हैं मतलब कि रात पर विरह में वो रोते रहते हैं चकवा और चकवी केवल सुब़ यह उनका मिलन हो पता है ऐसा मितोलजी है एक मितोलजी किल स्टोरी है जिसे हिंदी के कई कवी प्रयोग में लाते रहे हैं चकवा और चकवी पक्षी की विरह वेदना और विरह वेदना में रोने की बाद कई कवी अक्सर प्रयोग में लाते हैं तो यहां भी कवी कहते हैं कि जिस पक्षी का मैंने विकल अर्थात व्याकुल गीत सुना वो क्या विरह में व्याकुल चकवा पक्षी की ही आवास थी? कभी फिर कल्पना करते हैं कि शायद उस चकवा पक्षी ने गंगा में दरपन समान पानी में अपनी ही चाया देखी होगी और उसे लगा होगा कि उसकी प्रियत्तम चकवी है और इसलिए वो भ्रमवश गंगा के जल में अपनी ही चाया को देख कर चकवी समझ कर उड़ रहा है विरह वेदना को मिटाने हे तु व्याकुल हो वो आकाश में उड़ता जा रहा हो वह कौन विहग क्या विकल कोक उड़ता हरने निजविरह शोक छाया को कोकी का विलोक ओके समझ गया ना अब एक पर फिर देखते हैं पद्यामश को जब पहुँची चपला बीच धार छिप गया चांदनी का कगार जब उनकी चपला उनका नाओ गंगा के बीच धार में पहुँच गया तो छिप गया चांदनी का कगार चांदनी में धुला हुआ कगार कगार यानि नदी के जो किनारे हैं वो एकदम दूर नजर आने लगे दो बाहों से दूरस ततीर धारा का कृशक कोमल शरीर और कवी को वो दोनों किनारे देखकर ऐसे लगा जैसे दो बाहे हों जो बीच में बहती गंगा की कृशक कोमल शरीर को पतले स्लिम शरीर को आलिंगन करने के लिए काफी उच्सुक हो आलिंगन करने के लिए काफी अधीर हो अतिदूर शितिच पर विटप माल लगती भुरेखासी अराल अब देखे दूर क्या दिखता है विटप माल विटप माला मिन्स विटप यानि व्रिक्षों की का समोह उसे देखर ऐसा लगता है भुरेखासी जो आईब्रोस के समान लगता है अपलक नभ नीले नैन विशाल नीले नैनों के जो विशाल नैन है आकाश रूपी उसके आईब्रोस के समान वो व्रिक्ष नजर आ रहे थे और वहाँ देखो मा के उरपर शिशूसा समीप सोया धारा में एक द्वीब गंगा के बीच एक बीचों बीच एक द्वीब दिखाई दिया और वो यून इश्चिन्थ होकर आराम से लिठा जैसे बच्चे अपने मा के चाती से लिपट कर लेते हैं वैसे ही मा के उरपर शिशूसा समीप सोया धारा में एक दीब उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीब और वो दीब क्या कर रहा था गंगा के उर्मिल प्रवाह को प्रतीब कर रहा था मतलब उसकी दिशा बदल रहा था पानी आकर द्वीप पर टकराती है और पानी की दिशा बदल जाती है वह कौन विहग? क्या विकल कोक? उड़ता हरने निज विरह शोक अचानक वहाँ एक पक्षी को रोता हुआ दिखाई देता है वह काफी विकल होकर रो रहा है तो कभी कहते हैं आरे यह कहीं वह चक्वा पक्षी तो नहीं है जो काफी विकल होकर वियाकुल होकर विरह में रो रहा है उड़ता हरने निज विरह शोक वह अपने शोक को हरने के लिए उसे ओवरकम करने के लिए ही उड़ रहा है चाया को कोकी का विलोक उसे अपनी चाया दिखाई दी होगी अपनी प्रतचाया पानी में देखकर बेचारे को लगा होगा कि वो चकवी है तो इसी लिए वो अपने शोक में रो रहा है समझ गए होगे ना प्रस्तुत पध्यामश में सुमित्रानदन पंध जी ने नौका विहार करते वे गंगा के दोनों तटों के प्राकृतिक ग्रिश्यों का मनुरम चित्रांकित किया है उड़ते पक्षी को विरह में गाने वाले चगवा पक्षी के समान कहा है और द्वीब को मा के उर्मे निश्चित सोने वाले शिशू के समान कहा है और किनारे कगार पर खड़े विर्शों को आसमान रूपी नीले नैनों के ब्रू के समान अर्थात आईबरोस के समान चित्रत किया है जो अपलक, बिना पलक जपकाई, नीचे, धर्ती के मनोरम साउंदर्य को उस चांदनी रात में निहार रहे थे तो आप समझ गए होंगे जिने फिर शब्दार्त की दिक्कत होगी वो ये कृपिया देख लीजिए क्योंकि इसमें काफी तत्सम शब्दों का प्रयोग किया गया है सैंस्पित वर्ड्स हैं, शायद आपको समझने में दिक्कत हो तो इसकी साहता ले सकते हैं अब हम सीधे चलते हैं इसके मल्यालम वर्शन की और सुमित्रांधन पंथ एन्न चायावादी कवी, रोमांटिक पोयेटेर दिये, नोका विहार एन्न वळरे प्रसिद्धमाय अधियत्ते इन्न कावियत्ति इन्टे, नाला मत्त पध्यामशत्ति लाणिन नम्मिल येत्ति निल्गननदु अब आवरु बोटिंगन अधेहं पोवन्नू, निलावुल्ल रात्री, चुच्चिनुम् काणन प्रगृदीड मनोहारिदा, अधेहं अधने यल्ल्नाम परसोनिफाई चेदु, मनिश्य विगारंगल अधिल उल्कोल्लिच्च, अधेहंगिन वर्निच्च, वर्निच्च प पोवन्नू, पिन्न शुक्र नष्चत्रम वेल्लत्तिल, ओर्यु एंजलने पोले उल्यिगी नडखकननन पोले तोनू, पिन्न जलत्तिल काणनन नष्चत्रंगल रिफ्लेक्षन, नमलोरु स्त्री, दीबानयाद, कुण्डन अडखकननन पोले तोनू, अगन अपनर पलवल उपवंगल, चेईदु-चेईदु, अधेहं, पोहुंच्च्टे कहा है, अधेहं, इवड़ा नित्तियदु, जब पोहुंच्ची, चपला बीच धार, अवरड़ा चपला, चपला नवच्च, आवल्लम, नडखकेत्ति, गंगा नदीडे, ओल्मोस्ट मिडिल्ले एटित् अब उन्नु, नम्म, रण्डु वशत्तो, उल्ल, तीरंगल, कानाद आई, अउन्गु नल्ल, दूरत्तिल, पोहुंच्च, इवर रिवर्ण, मिडिल्ल एट्थी, अब रण्ड साइडलें, कानादे आई, अथ्रके नल्ल, डिस्टेंसल आई, दो बाहों से दूरस्त तीर, धाराका क्रिश कोमल शरीर, अब आ रण्ड साइडलें, नदीडए आउरु तीरं, अउन्ग दूर आई पोई, अब अधु इरट्टत्त गंडप्पम, कविकी तोनी, मध्यत्तूड उड़िकुनने, आ उरु क्रिश कादे आय, क्रिशनुरें, वलरे मेलिंग्य, कोमल शरीर आलिंगन जैयान, रंड कैईगलुम् वीशि वरन पोले आन, आ रंड तीरंगलुम् कविकी तोनी अदू, दो बाहों से दूरस्त तीर, धाराका क्रिश कोमल शरीर, आ गंगा रूपी, मेलिंग, साउंदरिवदियायास्त्तरिये, आलिंगन जैयान, वरन पोले, रंड तीरं इंगने रंड सैडीनुम् वरन पोल अधेहत्तिने तोनी, अधेहत्तिने वल्लम् ओल्मोस्ट्युम् अध्यतिल निक्कियाणु, आलिंगन करने को अधीर, उरी अधीराग, अधीराग, अधीरागन चा परलले शमा नष्टपड़ुगा, एंगन एंगिली उन्न आलिंगिन आगरहीकिनन, रंड कैगल पोले आन, रंड तीरंगलुम् रात्रीलि देहत्तिने तोनीयदु, अथी दूर, शितिज पर विटप्प माल, लगती, भुरूरे, खासी, अराल, अप्पनोगो दूरे, अंग दूरे शितिज, शितिजिन्वरेंब होराइसन, आगाशों भूमी तोट्ट्ट्टी इल्लान वर्णे निकिनन, नमको तोन्ने आंग अंग द्यासल, अथ अवड एंधान काणन अधु, विटप्प माल, विरिक्षंगल्ट वरुको टाईम, अवड़े, इंगिनन इरिक्टत्त इंगिने, निप्पोंडु, अप्पा, आ विरिक्षंगल्ट निल्प कंडाल, लगती ब्रूरे खासी अराल, अथ इंगने, अराल, अराल नच्छे वळवोल्ड, नमको आईब्रोस इंगिने, वळवोल्ड वोल्ड, इवरिक्षंगल्ट शैडू, अधु, कादर निप्प कंडप्पम, रंड आईब्रोस वोले इंगिने, तोनी, तीरं विर्ती, ब्रूरे खासी, अराल, अप़लक் नभ्ष, नील, 9 विषाल, अप़लक्, पलक् बिना जप्काय, इमवե՝्टाथे, आगाशं नभ्ष, तंडन, नील, 9विषाल, विषालमाय, नील, 9विषाल, आगाशं, इमवेट्टादे, इवरु निलावोल्ल रात्रील साउन्दिरियं नोकिकोण डिरिक्के अड़िन, मोलीनिंगा तालोट्ट। आ आगाशत्तिंदे, आइब्रोस आणई व्रिक्षंगल इंगने, व्रिक्षंगल्डे अवरु कर्व। अधु व्रिक्षंगल्ड अराल, अराल नोच्छा, इंगने, कर्वोल्ल, आवरु शेप। अप्पवां वेरु उरु काईच्चेंगोड कांडु माके, उरु पर शिशूसा, समीप, सोया, धारामे, एक द्वीप उरु द्वीबं गंडवत नडेक्के, रिवर नडेक्के, अध इंगने, आणु कवी वरनेकिनदु उरु अम्मेड नन्यजोड चरन उरु शिशू उरंगन बोले आणु इद्वीप इद्वीप इद्वीड मडित्तटिल खुरुदेय भागत्तु वल्लरे सुगमाईट्टु ओरंगन्नदु माके उर्पर उरिन वेचा हुरुदेप हुरुदेत्टिलोड चेरनु शिशूसा उर्णगन्न वोले सोयाधारामे एक द्वीप उर्मिलवप्रवाहको कर्प्रतीम stillुदेत्वीप गceptionर्णगन्न वोल्ला इद्वीप पुर्मिलने वच्चा इए तिरमालगलोल्ला इए उडिकोल्ला इए वेल्लमन्न इंगिने तट्टम्पोल्ल अधुने प्रतीप आको, प्रतीप नवच्चा विपरीत डेरक्षेनलो, उपसित डेरक्षेनलोट अधु तट्टीविडू. वह कौन विहग, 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 पक्षी, क्या विखल शोग, एंदोरु धैनियमाय वरु, शोग, मोगमाय वेधने आणा, पक्षीकी, अधने आवरु, नेलेविलेके, क्या विखल कोक, अप्पेडाना, कविया अलुईकिन अधु, अधी वेशमीच्च पाड़न्न, आ चक्वा पक्षी आणो, करनं इचक्वा पक्षे, उर्य मित्तोलजीकल बर्ड आण, अधने प चक्वाईं, चक्वीं, पक्षी आएट्टु मारु, अधुवले वेरुशाबों अवरक्क, अवरु रात्री आवंपांग, वेरुपिदिया, नियोगीक्क पिट्टगान, रात्री आवंपांग, अवर्ण संगमों उन्डावति इल्ल, अवरु नधीड रंड सैडुम, न अलेमीकाड विरहं, अलेंगिल आत्मा, परमात्मा, ड विरहत्ति निरंद्रं करण्योंट रीकिन्न उरु विरहिनी, अलेंग्यल विरहत्तिल् मरु प्रियतमने उपम्मिकेन अधि चक्वा, चक्वी पक्षीलाँ, अब्ब इप्प इएर आत्रील उरु पक्षीला गरग पोल्ल कविकी तोनी इद चक्वा पक्षी आयरिक्यूं। उड़ता हरने निज विरह शोक। तंड विरहम माच्चा मेंडी आयरिक्यूं। अधेहम इपक्षीपम परक्कन दुद। पिन्येल अधेहम तोनी अन्दान। चाया को कोकी का विलोक। इपक्षी कोर अबत्तम पच्ची काणूं। विलोक मीन्स देखना। कोकी की चाया। इज गंगेड स्वच्च निर्मले माये विल्लतेलें इन्द नोकियालें अधने रिफ्लेक्शन अडिक्यूं। इज चक्वा पक्षी तन्ड प्रदिभिम्बं गण्डु अधु चक्वी आणननोलों ओर मेलाणों इज नेलवलिच्चोंट अग्मोट्ट ओड़ परक्कनदु एन्न कविक्ये तोनी पोवान। अपप इपध्यामिशत्तिल एंधक्यान नमको नूड नोकां जब पोहोंची चपला बीच धार चिप गया चांदिनी का कगार इवरड़े ये वरु वल्लम ओल्मोस्ट मिडिल एत्ती मत्यत्तिल एत्ती गुंगे नदीड अपप रंड साइलें तिट्टकल नदीड तिट्टकल अंग दूरे आई पोई चांदिनी का कगार कगार नदीर रंड सैलें कार अदु चांदिनी का कगार निलाविल कुलिच्चे अकनन आर रंड कगार वंग दूरे आई दो बाहों से दूरस्ततीर धारा काक्रिश कोमल शरीर आर रंड साइड्सुम् रिवरंडे अधि इंगेन नीन रंड कैगल इंगेन आलिंगेन चेयां वरिननद पोले तूनू आरे आलिंगेन चेयां इन नड़कूड उड़ुगुन्न क्रिशगादे आये वल्लर मिलीन्य कोमल शरीरोल्ल युवदी आलिंगेन चेयां अधिर आवन द पोले अधिर नचे श्यम इल्ला द वरिगा आलिंगन करने को अधिर अथि दूर अप्र दूर एंधा काणंद शितिचपर विटप्प माल मरंगल्ड इंगिन वरिक्षंगल्ड वर्यु कूटायम गाण दूरे लगत्ती ब्रूरेखा सी अराल अधि कंडालिंधान आईब्रोस पोले अरालन वच्चे इंगिन वळवोल्ले आईब्रोस इन शेपलोले अप्पलक्क नभ नील नयन विशाल आगाशं अप्पलक्क इम वेक्टादे नील नयनंगल कोंड विशालमाय नयनंगल कोंड तालोटिंगिन नोकिकोंड वीख्षिचोंट थेक्यान भूमेड साउंधिरिय। आ नील नयनंगल्ड आईब्रोस आणी विरिक्षंगल्ड वरु कर्वस तोनननदु माके उरुपर शिशूसा समीप सोयाधारामे एकुदीप अप्पिणे आणन खाणन दो उर्य अम्मेड नंजोड चरन खड़कनन उरु शिशुवी ने पोले वाल्ले वाल्ले मनुहरमाय एक्ट कड़कनन उरु द्वीब ने काणन दु आ नदील नडुक्क रदेय भागत्त द्वीब वळरे सोस्तमाय एक्टिंगिन कड़कन अदु गंडट्ट कवी इम्मैजिन जईयाणु अदु उरु शिशुवाणु अदु अम्मेड नंजोड चरन वळरे शांधमाय एक्ट कड़कन याणु उर्मिल प्रवाह कोकर प्रतीप अप्पा आ उरु द्वीब लेक्ट वेळला मन्न तट्टुम्पोल आ प्रवाह जल प्रवाह अंग प्रतीप आगुं प्रतीप नवच्चा विपरीद डेरक्षिन लेक्ट पुढ़कु वह कौन विहग् क्या विगल कोक पेट्टनुरु पक्षीडे विलाबंगेट पोल अदु एदु पक्षी आणव अदु चक्वा पक्षी दन्ने आणों पुड़त्ता हरने निज विरह शोग, तन्ड विरहत्तिल निज सोंधम, सोंधम विरहत्तिल विरहत्तिने ओवरक्षिया मेंडिया आणों इपक्षी इमोट्ट परक्कननदु अदो चायाको कोकी का विलोग, अदे इन्दे रिफ्लेक्षण कंड़ेट्टु अदु कोकी आणनों अदु चक्वी पक्षी आणनों नोंल धारनेल आणों इकडनन नलविल चंगोट्टी मोट्टुम इर पाधिर आतरिक्के, यल्ला जीवजालेंगलों शांधमाय अधि चकवा पक्षीम इद विरहत्तिल करेवन ना परेनादु राथरी मुल्यूवेन इंगेन करेजोंटे इरिक्यों अपड़ इद आ विरहीनी आणों एन्नकवी संगल्पिकियाणू प्लेयर आयलों इल्लें? आपँ, यहींगलों बीकॉम कारा अत्र वरे, इतो सिंपल्पल जोधियावा निगेक्के वेरनना अनोटेशन सोन्नू इल्ला, जस्ट अधने विर्य ब्यूट्टी मन्सला के आस्वदिक्या, अथ इनी इम्रिफिकल्ट आटेट तो नवरी इवर्ड मीनिंस वोन्नू नोक् बास्कारे